दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, क्या बिहार में लगेगा लॉकडाउन? आज सर्वदलीय बैठक में फैसले की संभावना, कोरोना से हालत बेकाबू। जी हां, बिहार में कोरोना से बेकाबू होते जा रहे हालात से निपटने के लिए लॉकडाउन लगाया जा सकता है। आज होने वाली सर्वदलीय बैठक में इस पर फैसला लिया जा सकता है। सरकार ने इसका संकेत दे दिया है। शुक्रवार को सूबे में कोरोना के बासठ सौ तिरपन मरीज पाए गए हैं।
के
छह हजार एक सौ तैंतीस गुरुवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल कोरोना को लेकर हाई लेवल मीटिंग की।
मिले थे।
बाद में पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमित लोगों की तादाद हर रोज बढ़ती जा रही है।
है।
सरकार अपने स्तर से व्यवस्था कर रही है, लेकिन बहुत कुछ और करने की जरूरत है। नीतीश कुमार ने कहा कि राज्यपाल ने शनिवार को सर्वदलीय बैठक बुलाई है, उसमें सभी दलों के नेताओं को हालात की जानकारी दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में 16 मई तक gym, swimming pool, sports complex और स्टेडियम बंद, नीतीश सरकार का बड़ा फैसला। देश भर में तबाही मचा रही कोरोना वायरस को लेकर बिहार सरकार और भी ज़्यादा सतर्क हो गई है। बिहार में कोरोना संक्रमण की वजह से स्थिति और भी ज़्यादा खतरनाक होती जा रही है, इसलिए सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। बिहार के सारे gym, swimming pool, sports complex, outdoor stadium और इंडोर स्टेडियम को 16 मई तक बंद कर दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार सरकार का बड़ा ऐलान, प्रवासी मजदूर को दी जाएगी नौकरी, स्किल्ड लेबर को 10 लाख का लोन। जी हां, बिहार सरकार में श्रम संसाधन विभाग के मंत्री जीवेश मिश्रा ने बताया कि कोरोना महामारी के कारण पलायन को मजबूर प्रवासी मजदूर को बिहार में ही नौकरी दी जाएगी। श्रम संसाधन मंत्री जीवेश मिश्रा ने कहा कि कोरोना के समय दूसरे राज्य से बिहार आने वाले मजदूर के लिए रोजगार की व्यवस्था की जा रही है। इसके लिए उनकी कुशलता को देखते हुए 10 लाख का रुपये का लोन भी उन्हें दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इसमें सरकार की ओर से 5 लाख का अनुदान दिया जाएगा, शेष बचे 5 लाख चौरासी किस्तों में उन्हें वापस करना होगा। बिहार पंचायत चुनाव छठ के बाद होगा तारीखों का ऐलान, 9 से ज़्यादा चरण में हो सकता है मतदान। जी हां, बिहार पंचायत चुनाव की तारीखों का इंतजार कर रहे लोगों के लिए खुशखबरी है। छठ पूजा के तुरंत बाद बिहार पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी हो सकती है। प्रशासन कोरोना संक्रमण से बचाव के साथ साथ त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारी में भी युद्ध स्तर पर लगा है। प्रशासनिक सूत्रों की माने तो भारत निर्वाचन आयोग व राज्य निर्वाचन आयोग के बीच पंचायत चुनाव को लेकर आपस में सहमति बन गई है।
बिहार में डीएल और फिटनेस प्रमाण पत्र अब 30 जून तक होंगे मान्य, परमिट के लिए इस तारीख तक करें आवेदन। जी हां, कोरोना महामारी को देखते हुए ड्राइविंग लाइसेंस, फिटनेस प्रमाण पत्र, वाहनों के रजिस्ट्रेशन और परमिट जैसे मोटर वाहन दस्तावेज की वैधता को 30 जून 2021 तक बढ़ा दिया गया है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के निर्देश पर परिवहन विभाग ने क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकार, सभी जिला परिवहन प्राधिकार और मोटरयान निरीक्षक को पत्र लिखकर इसकी जानकारी दी है। आपको बता दें कि इसका लाभ उन वाहन चालकों को मिलेगा जिनके दस्तावेज की वैधता 1 फरवरी 2020 या उसके बाद समाप्त हो चुकी है और कोरोना संक्रमण के कारण इसे फिलहाल बढ़ाया नहीं जा सकता है। परमिट के लिए 30 अप्रैल तक आप आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए परिवहन विभाग ने बिहार, पश्चिम बंगाल और बिहार छत्तीसगढ़ के बीच परमिट संबंधित आवेदन करने की तारीख 30 अप्रैल तक बढ़ा दी है। पहले 15 अप्रैल तक अंतिम तिथि थी। कोविड सहायता के रूप में सरकार ने बिहार के 15 लाख श्रमिकों के खाते में भेजे 446 करोड़ रुपए। जी हाँ, कोरोना काल में बिहार सरकार ने राज्य के लाखों श्रमिकों को राहत दी है। उनके खाते में कोविड आर्थिक सहायता के रूप में 446 करोड़ से अधिक राशि भेजी गई है। श्रम संसाधन विभाग के मंत्री जीवेश कुमार द्वारा विश्वव्यापी कोविड 19 महामारी के मद्देनजर वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए वार्षिक चिकित्सा सहायता योजना के अंतर्गत बिहार सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड में निबंधित सभी निर्माण कामगारों को तीन हजार की दर से राशि का हस्तांतरण किया गया है।
आपको
बता दें कि कुल चौदह लाख सतासी हजार तेईस निबंधित निर्माण कामगारों को तीन हजार रुपये के हिसाब से चार सौ छियालीस करोड़ दस लाख उनसठ हजार की राशि उनके बैंक खातों में डीबीटी के जरिए भेजी जा रही है। बिहार में आज छाए रहेंगे बादल, आंधी पानी के भी आसार। जी हाँ, बिहार में पूर्वा हवा के साथ नमी का प्रवाह बढ़ने से सूबे में शनिवार को आंधी पानी के आसार बने हैं। लगातार तापमान के सामान्य से ऊपर रहने की वजह से राज्य भर में गर्मी बढ़ी थी, लेकिन अगले दो दिन गर्मी से काफ़ी राहत मिलेगी। राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में आंधी पानी का असर विशेष दिखेगा, जबकि शेष बिहार में भी गरज तड़क की स्थिति रहेगी। बिहार में कोरोना के बढ़ते मामले पर हाईकोर्ट ने जताई चिंता, स्वास्थ्य विभाग की जमकर खिंचाई। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले पर पटना हाईकोर्ट ने चिंता जताते हुए स्वास्थ्य विभाग को पूरी जानकारी देने का आदेश देते हुए जमकर खिंचाई की है। कोर्ट ने जांच रिपोर्ट में देरी, इलाज नहीं मिलने आदि पर चिंता जताई है। कोर्ट का कहना था कि आम जन के लिए सरकारी अस्पताल का दरवाजा लगभग बंद सा है। आम जन को भर्ती करने से मना कर दिया जा रहा है। कहीं बेड नहीं होने तो कहीं ऑक्सीजन नहीं होने की जानकारी दी जा रही है। यह गलत है। अस्पताल आए लोगों को भर्ती करने तथा उन्हें बेहतर इलाज देने की व्यवस्था की जानी चाहिए। सुविधा नहीं है तो उसे बढ़ाने तथा संसाधन उपलब्ध कराने की कार्रवाई करें। जरूरत के हिसाब से संसाधन मुहैया कराए। कोर्ट ने मामले पर अगली सुनवाई 17 अप्रैल की तारीख निर्धारित की है।
बड़ी खबर, बिहार में बीएसआरटीसी की इलेक्ट्रिक बसों के लिए जल्द मासिक पास, किराए में भी होगी कटौती। जी हां, बीएसआरटीसी की इलेक्ट्रिक बसों में जल्द मंथली पास मिलेगा। इससे लोगों को सफर करने में सुविधा होगी। सफर के दौरान टिकट कटाने की झंझट से मुक्ति मिलेगी। साथ ही टिकट की दरों में भी काफ़ी कमी आएगी। मंथली पास में रोजाना कटने वाले टिकट की दर से कम होती है। मंथली पास के दर निर्धारण के लिए बीएसआरटीसी चलो ऐप के साथ मिलकर प्रयास कर रहा है। दरों के अंतिम रूप से निर्धारित होने के साथ इसे सिटी बसों में लागू कर दिया जाएगा। इलेक्ट्रिक बसों में उद्घाटन के दिन ही ई टिकटिंग सिस्टम लागू है। खबर, गया में कोविड 19 टोल फ्री नंबर सेवा शुरू, जिला प्रशासन ने जारी किया नंबर। गया में जिला प्रशासन ने कोविड 19 के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए टोल फ्री सेवा शुरू की है। प्रशासन की ओर से जारी number one eight double zero three four five double six one three पर कोई भी व्यक्ति कॉल करके अपनी समस्या और चिकित्सीय सुविधा का लाभ ले सकते हैं। इस नंबर पर चिकित्सीय परामर्श, जांच की सुविधाओं की जानकारी, Covid care centre, dedicated Covid health centre, Covid अस्पतालों में इलाज, बेड से संबंधित जानकारी, बीमार लाचार वृद्ध, गर्भवती महिलाओं के लिए घर में जांच की व्यवस्था और अस्पतालों में भर्ती होने की व्यवस्था तक की जानकारी दी जाएगी। चैती छठ और रामनवमी पर सार्वजनिक आयोजन पर रहेगी रोक, रमजान में जुम्मे की नमाज पर भी पाबंदी। कोरोना संक्रमण के बढ़ते खतरे को देखते हुए पटना में चैती छठ से लेकर रामनवमी पूजा तक किसी भी तरह के सार्वजनिक आयोजनों की इजाज़त नहीं होगी। रमजान के पवित्र महीने में भी जुम्मे की नमाज के आयोजन पर रोक रहेगी। पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह और एसपी उपेंद्र कुमार शर्मा ने कल जिला प्रशासन के महत्वपूर्ण बैठक में नियमों को सख्ती से लागू करने का निर्देश दिया है। उन्होंने निर्देश दिया है कि कोरोना संक्रमण और खतरा के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए सार्वजनिक स्थलों पर रामनवमी, छठ पूजा, जुम्मे की नमाज का आयोजन नहीं करना है। अप्रैल तक सार्वजनिक स्थलों पर नहीं होंगे कोई कार्यक्रम, मुजफ्फरपुर जिला प्रशासन के सख्त दिशा निर्देश। जी हां, मुजफ्फरपुर में सार्वजनिक व धार्मिक स्थलों में भीड़ को नियंत्रित करने के लिए सरकार की ओर से जारी दिशा निर्देश का पालन सख्ती से कराने के लिए जिला प्रशासन ने कवायद शुरू कर दी है। इस महीने चैती छठ, रामनवमी, महावीर जयंती व रमजान माह को देखते हुए डीएम ने सभी बीडीओ, सीओ व थाना अध्यक्ष को सरकार के आदेश का पालन कराने की जिम्मेदारी दी है। सरकार ने 30 अप्रैल तक सार्वजनिक स्थलों पर सरकारी व निजी कार्यक्रम पर रोक लगा दी है, जबकि धार्मिक स्थलों पर आम जनों के प्रवेश की मनाही है।
बिना आरटीपीसीआर जांच के बिहार में एंट्री बंद, महाराष्ट्र, पंजाब और केरल से आए यात्रियों को पटना एयरपोर्ट पर दिखानी होगी रिपोर्ट। बिहार में कोरोना की दूसरी लहर कहर बरपा रही है। कोरोना संक्रमण की चेन तोड़ने के लिए बिहार सरकार हर रोज नए फैसले ले रही है। इसी क्रम में बुधवार को यह तय हुआ कि महाराष्ट्र, पंजाब, केरल से पटना आने वाले यात्रियों को बहत्तर घंटे पूर्व तक आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट के साथ ही यात्रा की अनुमति होगी। बिना रिपोर्ट संबंधित एयरलाइन यात्रा की अनुमति नहीं होगी। यात्रा समाप्ति के बाद 10 दिन का होम क्वारंटाइन होना होगा। कोरोना महामारी के फैलाव पर नियंत्रण को लेकर पटना के डीएम ने पटना एयरपोर्ट के डायरेक्टर को इस निर्देश के बाबत पत्र लिखा है। और अंत की बड़ी खबर, साउथ फिल्मों के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन के साथ नजर आएगी बिहारी गर्ल संचिता बसु, टिकटॉक ने दिलाई थी पहचान। बिहार के सहरसा जिले के एक छोटे से गांव से निकल संचिता बसु ने साउथ फिल्म इंडस्ट्री तक का सफर तय किया है। वो साउथ फिल्मों के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन के साथ एक फिल्म प्रोजेक्ट में काम कर रही है। बिहार की बेटी और गांव की लड़की के लिए बड़ी उपलब्धि है। संचिता बसु साउथ फिल्म से अपनी फिल्म करियर की शुरुआत मुख्य अभिनेत्री के रूप में कर रही है। इंटरनेट पर धूम मचा रही संचिता बसु ने पहले तो टिकटॉक स्टार के रूप में अपनी पहचान बनाई, उसके बाद स्नैक ऐप पर सिंगिंग एवं डांस के क्षेत्र में उनके 11 मिलियन फॉलोवर। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में लॉकडाउन लगना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।